नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ जामुन के फ़ायदे बताने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, जामुन का कुल नाम है माटा साई। लैटिन में इसे हम साइजिगम क्यूमिनी लेनन स्कील्स कहते हैं। अंग्रेज़ी में इसे हम जामुन कहते हैं। संस्कृत में जामुन को हम फलेंद्रा कहते हैं, हिंदी में जामुन, गुजराती में जाम्बू कहते हैं और मराठी में जाम्भूल कहते हैं। आइए जानते हैं इसके औषधीय प्रयोग जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको दांत का रोग है तो जामुन के पत्ते की राख दांत और मसूड़े पर मलने से दांत और मसूड़े मजबूत होते हैं। पायरिया में पके हुए फलों के रस को मुख में भरकर अच्छी तरीके से हिलाकर कुल्ला करने से पायरिया ठीक हो जाता है। अगर आपको नेत्र विकार है तो बच्चों में जब दांत निकलते हैं तब उस समय होने वाले नेत्र विकार में इसके कोमल 15 से 20 पत्तों को 400 ग्राम पानी में पकाकर इसके श्रेष्ठ क्वाथ से नेत्र धोना काफ़ी ज़्यादा लाभकारी साबित होता है। अगर आपको मोतियाबिंद की समस्या है तो जामुन की गुठली के चूर्ण को शहद में घोटाकर तीन तीन ग्राम की गोलियां बनाकर नित्य प्रतिदिन एक से दो गोली सुबह शाम खाने से और इन्हीं गोलियों को शहद में घिसकर अंजन करने से मोतिया के रोग में लाभ मिलता है। अगर आपको मुँह के छाले हैं तो जामुन के नरम और ताज़े पाँच से छः पत्तों को पीसकर उनसे कुल्ला करने से मुँह में खराब से खराब छाले भी मिट जाते हैं। अगर आपको मधुमेह की समस्या है यानी कि डायबिटीज़, तो दोस्तों जामुन के सूखे बीजों का चूर्ण 300 ग्राम से 1 ग्राम तक दिन में तीन बार लेने से पेशाब के साथ शक्कर का जाना बंद हो जाता है। इसी के साथ जामुन की छाल की राख मधुमेह की उत्तम औषधि है। 625 मिलीग्राम से 2 ग्राम तक की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करने से पेशाब में शक्कर आना बंद हो जाता है। अगर आपको दस्त की समस्या है तो जामुन की गुठली मलरोधक है। इसके संभाग आम की गुठली और काली हड़क के साथ भुनकर पीस कर खाने से पुराने से पुराने दस्त बंद हो जाते हैं। अगर आपको पथरी की समस्या है तो पके हुए जामुन खाने से पथरी गल जाती है। इसके साथ जामुन के 10 ग्राम रस के 250 मिलीग्राम सेंधा नमक मिलाकर दिन में दो से तीन बार कुछ दिनों तक निरंतर पीने से मूत्राशयगत पथरी नष्ट हो जाता है। इसी के साथ दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।